हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि Binance Future के अंदर मार्केट ऑर्डर कैसे लगता है। तो मैं we to की बात कर रहा हूँ, एपीआई आप सब कनेक्ट कर लेना, सारी वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये वीडियो पर्टिकुलर ऑर्डर लगाने के लिए। तो सबसे पहले हम होम पेज पे हैं और आप ये बाइनेंस का अकाउंट देख सकते हो। जो भी मैं ऑर्डर लगाऊंगा वो टेस्ट नेट पे लगा के दिखाऊंगा। सेम ऑर्डर आप Binance Future पे लगा सकते हो। तो ये मेरा अकाउंट टेस्ट नेट है, आप चाहो तो अपने टेस्ट नेट अकाउंट को भी कनेक्ट कर सकते हो। तो अभी के लिए हम क्या करते हैं, बाय, NextLevelBot पे चलते हैं। यहाँ जाने के बाद सेंटेक्स पेज पे क्लिक करेंगे और सेंटेक्स पेज को न्यू विंडो पे ओपन करा। यहाँ पर आपको एक बाइनेंस सेंटेक्स मिलेगा, एक बाइनेंस we to मिलेगा। तो अभी हम बात कर रहे हैं बाइनेंस we to की। तो बाइनेंस we to पे क्लिक करेंगे, बाइनेंस पे क्लिक करेंगे, वन वे मोड ले लेते हैं, मार्केट ऑर्डर ले लेते हैं, उसके बाद हम सिंबल ले लेते हैं। सिंबल के अंदर आपको हमेशा ध्यान रखना है जो आपके दो पेयर होते हैं फ्यूचर के अंदर, B T C, U S D, U S D T, B T C, Ethereum, E T H, तो आपको इन दोनों के बीच में स्लैश लगाना है, जैसे मैंने लगा रखा है। उसके बाद आपको क्वांटिटी डालनी है, मैं 0.01 डाल देता हूँ, आप अपने हिसाब से डाल लोगे। अगर आपको परसेंटेज में ऑर्डर लगाना है तो जैसे मुझे अगर 10% का ऑर्डर लगाना होता तो मैं इधर 10 टाइप करता और परसेंटेज पे क्लिक कर देता। तो जैसे ही मैं परसेंटेज पे क्लिक करता ये परसेंटेज में ऑर्डर जाता। अभी मैं आपको दिखा दूंगा, बट अभी के लिए मैं 0.01 लगा लेता हूँ। बाय पे क्लिक करूंगा, जनरेट करूंगा। जनरेट करने के बाद सेंटेक्स जनरेट हो जाएगा और इस सेंटेक्स को मैं tradingview पे किसी भी इंडिकेटर के थ्रू ट्रिगर करा सकता हूँ। मेरे को बस अलर्ट्स बनाना है, जब भी वो अलर्ट्स आएगा मेरी कंडीशन tradingview पे मैच होगी तो मेरे ऑर्डर लग जाएंगे। तो अभी के लिए मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, tradingview पे जाता हूँ। चार्ट मैंने पहले से खोल रखा है एक मिनट के टाइम फ्रेम में। तो आपको क्या करना है, आपको इस चीज़ को अपने इंडिकेटर के साथ ट्राई करना है। मैं हॉरिजॉन्टल लाइन ले ले रहा हूँ क्योंकि मेरे पास, अ, जो अभी मैं थोड़ा सा वीडियो फास्ट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ तो मैं इंडिकेटर का यूज़ नहीं कर सकता। तो मैं राइट क्लिक करता हूँ और राइट क्लिक करके मेरी हॉरिजॉन्टल लाइन की कंडीशन यहाँ पर ऑटोमेटिकली बन गई है और मैं यहाँ डाल देता हूँ टेस्ट अलर्ट और ये टेस्ट अलर्ट डाल दिया मैंने एंड यहाँ पर उस सेंटेक्स को डाल देता हूँ। सेंटेक्स को डालने के बाद सेव कर देता हूँ। आप देखोगे राइट साइड के अंदर सेंटेक्स बन जाएगा। ये राइट साइड में मेरा अलर्ट्स बन गया, सेंटेक्स बन जाएगा क्या रहा था। और ये अलर्ट्स लॉग में जब मेरा अलर्ट ट्रिगर होगा वो इवेंट लॉग होगा कि भाई आपका अलर्ट इस टाइम ट्रिगर हुआ था। तो अभी के लिए अगर आप देखोगे तो मेरे पास कोई भी ऑर्डर नहीं है यहाँ पर आप देखोगे। और जैसे ही मैं इसे ट्रिगर कराता हूँ हॉरिजॉन्टल लाइन से तो यहाँ पर एक अलर्ट्स लॉग बनेगा, ये अलर्ट्स लॉग बना और यहाँ पर ये ऑर्डर आ गया। इस तरीके से अगर आप क्वांटिटी देखोगे तो 0.01 आई। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो ये मेरा ऑर्डर लग गया। अगर मैं इस चीज़ को दोबारा से आपको दिखाऊं, मैं इसे क्लोज कर देता हूं आपके सामने मैनुअली। अब मैं क्या करता हूं, अगर मुझे परसेंटेज में ऑर्डर लगाना है तो जैसे हमने 0.01 लिया था, अब ले लेते हैं हम 10%।
और यहाँ पर डाल देते हैं परसेंटेज और बाय का, बाय सेलेक्ट कर लेते हैं, जनरेट। अब ये टेन परसेंट क्वान्टिटी का ऑर्डर लगेगा, कॉपी कर लेते हैं, जनरेट करते हैं। अब जो मैंने पहले अलर्ट्स बनाया था उसे मॉडिफाई कर देता हूँ, एडिट कर देता हूँ। आपको बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है tradingview की, अगर आप tradingview से ऑटोमेशन ट्रेडिंग करना चाहते हो। और मैं इसको लगा देता हूँ वन वे मोड में और क्रिएट कर देता हूँ। जैसे क्रिएट करूँगा, अब मैं इसको अलर्ट्स को लगाऊंगा तो यहाँ पर एक इवेंट्स और क्रिएट होगा, अलर्ट्स इवेंट क्रिएट हुआ और यहाँ देखोगे तो मेरे जो, अ, जो मेरे को बाइनेंस टेस्टनेट ने फंड दे रखा है, कुछ इतना फंड दे रखा है चौदह हज़ार आठ सौ डॉलर, उसमें से दस परसेंट का ऑर्डर लग गया। फाइव एक्स की मैं लेवरेज यूज़ कर रहा हूँ। इस तरीके से आप परसेंटेज में और क्वांटिटी के साथ ऑर्डर लगा सकते हैं। पर कई लोगों की डिमांड होती है कि वो कहते हैं कि सर हमें ना एक फिक्स अमाउंट का ऑर्डर लगाना है, जैसे सौ डॉलर का, दो सौ डॉलर का, पाँच सौ डॉलर का, तो ऐसे में क्या करें? ऐसे में करने के लिए आपके पास एक चीज़ है जो मैं आपको बता देता हूँ। पहले हम इसे क्लोज करते हैं और इस पैरामीटर को कहते हैं हम सी करेंसी। इसका यूज़ कैसे करा जाएगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, पहले तो मैं इस सेंटेक्स को दोबारा से कॉपी कर लेता हूँ। तो जो आपका ये सेंटेक्स है इसके अंदर जैसे दस परसेंट है, परसेंटेज को आया, सपोज मानो मेरे को सौ डॉलर का ऑर्डर लगाना है, ठीक है जी, हज़ार डॉलर का ऑर्डर लगाना है, ये देख लेते हैं हज़ार डॉलर का, एंड कॉपी करा। कॉपी करने के बाद मैं सेंटेक्स पे जाऊंगा और एडिट करता हूँ सेंटेक्स को। ये मैंने सेंटेक्स को ऐड कर दिया। इधर एक पैरामीटर ऐड करना पड़ेगा जिसका नाम है सी करेंसी। ये पैरामीटर मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अभी के लिए मैं ऐसे मॉडिफाई कर दे रहा हूँ। मैंने ये पैरामीटर इधर डाला, इधर डाल दिया मैंने, मोड को मतलब डुप्लीकेट करा, मैंने सी डाला और यहाँ पर करेंसी की स्पेलिंग डाल देता हूँ, C U R E N C, ठीक है जी। ये मेरा सी करेंसी की स्पेलिंग डल गई, आई थिंक करेक्ट होगी। तो मैं सी इक्वल करेंसी कर दिया मैंने और सेव कर दिया। तो अब जो मेरा ऑर्डर डलेगा, मैंने जो थाउजेंड वैल्यू डाली थी वो हज़ार डॉलर के राउंड ऑफ डलेगा, जो भी उसके आसपास की वैल्यू होती है उतने की अ, मेरे वो चीज़ बाय होगी। तो मैं देख लेता हूँ, जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, ये अलर्ट्स आया और मैं इधर जाता हूँ तो यहाँ पर ऑर्डर आया। तो ये करीबन हज़ार डॉलर के बिटकॉइन है जो कि ये वैल्यू दिखाई है। इस तरीके से आप किसी भी अमाउंट का यूएसडीटी के अंदर जैसे सौ डॉलर, दो सौ डॉलर इस तरीके का ऑर्डर डाल सकते हो। सी करेंसी का पैरामीटर मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Thank you for watching this video and bye.